मोहन नाम का लड़का रास्ता भटक कर सुन्दरवन के घने और खतरनाक जंगल में पहुँँच गया था वो जलते हुए जा रहा था वो ऐसे कुछ ही आगे पहुँच कर अपने आसपास के जंगल को देखने लगा मोहन को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो कहाँ पहुँच गया है वो डर कर वहां से भागने लगा वो भागते हुए जा रहा था कि वहीं अचानक उसे शेर के घुराने की आवास सुनाई दी वो वहीं रुख गया वो अवास कहां सी आई ये देखने के लिए वो अपने आसपास देखने लगा वहीं अचानक जब उसने सामने देखा तो एक बड़ा सा फायर लाइन उसके ठीक सामने खड़ा था उस फायर लाइन से निकलती हुई आग की गर्मी मैसूस हो रही थी मोहन को उस फायर लाइन से डर तो लग रहा था लेकिन मोहन वहीं शान खड़ा था वैसे वो फायर लाइन चलते हुए मोहन के पास आगया तुम कौन हो? और मेरे जंगल में क्या कर रही हो? मेरा नाम मोहन है मैं रास्ता भटक कर गलती से इस जंगल में आकर खो गया हूँ और मुझे यहां से बाहर निकलने का रास्ता नहीं पता अच्छा तो ये बात है मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ जंगल से बाहर निकलने में लेकिन उस से पहले तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा बताओ मुझे क्या करना होगा इस जंगल में एक जादूई क्रिस्टल चुपा हूँ है और वो क्रिस्टल मुझे चुराया गया है और वो क्रिस्टल मुझे वापस चाहिए तुम मेरा जादवी क्रिस्टल ढूडो और मेरे पास वापस लाओ और बिदले में मैं तुम्हें जंगल से बाहर जाने का रास्ता दिखाऊंगा ठीक है मैं ये करूगा और हाँ जादवी क्रिस्टल बहुत ही शक्तिशाली है वो क्रिस्टल किसी गलतात में पढ़ गया तो बहुत ही खतरनाक हो सकता है मोहन उस जादवी क्रिस्टल को ढूड़ने के लिए निकल पढ़ता है मोहन जंगल में उस क्रिस्टल को ढूड़ने ढूड़ने बहुत आगे निकल आता है वहीं वो सामने देखता है और उसकी नजर दूर एक जरने पर पड़ती है और मोहन उस जरने की तरफ चला जाता है मोहन उस जरने के पास पहुंच जाता है वहीं वो देखता है कि उस जरने के पीछे तो एक गुफा है इस जरने के पीछे तो एक गुफा है मुझे ऐसा लग रहा है वो जादूई क्रिस्टल इस गुफा के अंदर होगा इसके अंदर जाकर देखता हूँ मोहन उस गुफा के अंदर चला जाता है वो उस गुफा के काफी अंदर चला जाता है वहीं उसे दूर से कुछ चमकता हुआ दिखाई देता है वो उस चमकतीवी चीज की तरफ जाने लगता है मौन जब वहाँ पहुंचता है तो वो वहीं जादुई क्रिस्टल होता है जिसको लेने का फायर लाइन ने उसे कहा था मौन उस जादुई क्रिस्टल को उठा लेता है वहीं अचानक मौन को पीछे से किसी के कदमों की आवाज आती है मौन पीछे मुड़ कर देखता है तो तीन शिकारी उसकी तरफ आ रहे होते हैं ये लड़के वो क्रिस्टल हमें दे दो नहीं मैं नहीं दूँगा ये क्रिस्टल ये क्रिस्टल तो फायर लाइन का है हमें इसकी परवा नहीं ये क्रिस्टल जिसका भी है लेकिन ये हमें चाहिए और इसे पाने के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं वो शिकारी मौन की तरफ आने लगते हैं मोहन बहुत डर जाता है और वहीं से भागने की कोशिश करता है वहाँ जंगल में वो फायर लाइन मोहन के लोटने का इंतजार कर रहा था वहीं अचानक उसे एक आवास सुनाई देती है और भागते हुए वहाँ जाता है वो देखता है कुछ शिकारी मोहन के पीछे भागते हुए आ रहे थे मोहन वहाँ फायर लाइन के पास आ जाता है तुम इसका पीछा क्यों कर रहे थे तुम क्या चाते हो हमें वो क्रिस्टल वापस चाहिए जो उस लड़के ने हम से चुराया है ये क्रिस्टल मेरा है और तुमें ये नहीं लेने दूँगा अगर तुम हमें ये क्रिस्टल नहीं दोगे तो हम तुमें मार कर भी ये क्रिस्टल ले लेंगे उस फायर लाइन को बहुत ज़्यदा गुसा आ जाता है और वहीं वो क्रिस्टल उड़कर फायर लाइन के अंदर समा जाता है और वो फायर की आग पोर ज़्यदा तेज हो जाती है वहीं वो फायर लाइन मुझ से आग दुगल कर उन सब शिकारियों को जला कर राप कर देता है मैजिकल गोल्डन वेल अंडर ग्राउंड जाएंड गोल्डन फिश सुन्दर वन गाउं के ज्यादा तर गाउं वाले मचवारे थे वो रोज सुबा सुबा गाउं के पास वाले समंदर पर जाते और मचलियां पकड़ते उन सब में रंगेश नाम का एक मचवारा भी था बाकी सब गाउं वाले तो बड़ी बड़ी और अच्छी मचलियां पकड़ लेते लेकिन रंगेश के जाल में हमेशे छोटी मचलियां ही फस्ती थी इससे रंगेश बहुत दुखी होता बागी सब के जाल में तो सिरफ बड़ी बड़ी मचलिया ही फस्ती है मेरे ही जाल में छोटी मचलिया क्यों फस्ती है और कभी कभी तो कोई मचली भी जाल में नहीं फस्ती ऐसा अगर चलता रहा तो मैं तो कोई पैसे भी नहीं कमा पाऊंगा एक दिन रंगेश समंदर पर मचलियां पकड़ने के लिए जा रहा था तो वहीं कुछ गाउं वाले बड़ी-बड़ी मचलियां पकड़कर गाउं आपस आ रहे थे आज तो मज़ा ही आ गया इतनी सुबह सुबह बड़ी-बड़ी मचलियां हाथ लगी है इन्हें मार्केट में बेच आते हैं फिर एक और जाल डालेंगे फिर और मचलियां पकड़ेंगे उन सब गाउंवालों को देखकर रंगेश बहुत जल रहा था और बहुत गुसे में था मुझे बड़ी और अच्छी मचलियां नहीं मिल रही तो क्या हुआ अंदरी राक्षस रहते थे एक दिन वो कुछ बात कर रहे थे इन्सान यहां की बड़ी मचलियां पकड़ते जा रहे है अगर वो ऐसा ही करते रहे तो जल दी यहां की सारी मचलियां खतम हो जाएंगी हमें इन इन्सानों का कुछ करना पड़ेगा हाँ तुम सही कह रहे हो और मैं भी कुछ जिनों से यहीं देख रहा हूँ अगर वो इन्सान ऐसा करते रहे तो हमारे खाने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा इन्सानों से बदला लेने के लिए हमें कोई प्लैन बनाना पड़ेगा हम उन से बदला कैसे लेंगे अपना प्लैन बिदाता है बाद में वो राक्षस अपनी शक्ति इस्तिमाल करके एक सोने का कुछ और एक बड़ी सोने के रंग की मचली प्रकट करते हैं हम खुद तो पानी से बाहर नहीं जा सकते लेकिन हम इनसानों को तो पानी के अंदर ला सकते हैं जो भी इनसान या जानवारी सोने के कुई को देख कर इसके पास आएगा और पिर हमारे पास समंदर में ले आएगी वो राक्षस उस सोने के कुई और उस मचली को वहां से गयाब करके वहीं समंदर के पास एक जगा पर प्रकट करते हैं वो कुएं उपर जमीन पर होता है और मचली उस कुएं के ठीक नीचे पानी में उस सोने के कुएं को देखकर गाउं वाले उसके पास आने लगे जैसे ही वो उसके पास पहुंचते तो मचली उन्हें कुएं के अंदर खींच लेती और वो मचली गाउंवालों को उन समंदरी राक्षोंसों के पास ले जाती जैसा हमने सोचा था वैसा ही हो रहा है हमारा प्लैन काम कर रहा है ऐसे कुछी दिनों में हम पास के सारे गाउंवालों को कैद कर लेंगे एक दिन कुछ गवाले उस कुएं के पास गए तो उन्हें उस मचली ने कुएं के अंदर खींच लिया वहीं दूर से रंगेश भी ये सब देख रहा हुता है और ये कैसे हो रहा है जो भी इस कुएं के पास जाता है ये कुवां उसे अपने अंदर खींच लेता है हम इसका पता लगाना पड़ेगा रंगेश अपने दोस्त आविश्कारक मिश्रा के पास जाकर उसे सारी बात बताता है मेरे पास एक आइडिया है हम उस कुवें में एक ड्रोन भेज देंगे उस कुवें के अंदर जो भी होगा हमें उसका पता चल जाएगा बाद में वो एक ड्रोन वहाँ ले गए और दूर से खड़े होके उसे उड़ा कर कुवें के अंदर भेज दिया वहीं ड्रोन की वीडियो से उन्हें उस बड़ी सोने की मचली का पता चल गया अरे ये तो एकदम बहुत बड़ी सोने की मचली है हम एक क्रेन लेकर इसे कुवें से बाहर निकालते हैं इतनी बड़ी सोने की मचली को बेचने से बहुत पैसे मिलेंगे हम एकदम माला माल हो जाएंगे वो एकदम वैसा ही करते हैं वो एक क्रेन लेकर आते हैं, वो उस कुएं के अंदर से उस बड़ी सोने की मचली को बाहर निकाल लेते हैं कोरों से पेच कर वो एक बहुती संदर घर खरीदता है और अपना एक व्यपार भी शुरू करता है